सवाल नमबर एक, युकी भावरी का सन्नमबन किस खेल से है? आपका ओप्शन है A. टेनिस, B. क्याराकी, C. बैड्मिंटन, D. क्रिकेट आपका सही जवाब होगा。 आपका सही जवाब होगा. ओप्शन A. टेनिस, सवाल नमबर दो, अरजुन पुरसकार किसक्षेत्र में उत्कृष्टता के लिए प्रडान किये जाते हैं? आपका ओप्शन है A. सिनिमा, B. साहित्य, C. खेल कूद, D. विध्यान आपका सही जवाब होगा Option C, खेल कूद सवाल नमबर 3 D, CM Trophy का संबन किस खेल से है? आपका Option है A, होकी B, क्रिकेट C, फुटबॉल D, गोल्फ आपका सही जवाब होगा Option C, फुटबॉल सवाल नमबर 4 माइकल फेल्प्स किस खेल से संबन धियत है? आपका Option है A, क्रिकेट B, बिल्याडस C, शत्रंज D, कराकी आपका सही जवाब होगा Option D, कराकी सवाल नमबर 5 अरजुन पुरसकार कप्रारंभुआ आपका Option है A, 1989 B, 1899 C, 1961 D, 1997 आपका सही जवाब होगा Option C, 1961 सवाल नमबर 6 सर्डॉन ब्रेडमन ने किस खेल में अंतरराष्ट्रिये ख्यादी प्राप्त की है आपका Option है A, फुचबॉल B, मुक्केबाजी C, क्रिकेट D, शत्रंज आपका सही जवाब होगा Option C, क्रिकेट सवाल नमबर 7 भारत के किस निशाने बाजने लंदन ओलंपिक खेलों 2012 में रजत पदक प्राप्त किया आपका Option है A, विजय कुमार B, राज्य वर्धन सिंग राठोर C, मानवजीत सिंग संधू D, सम्रेश जंग आपका सही जवाब होगा Option A, विजय कुमार सवाल नमबर 8 स्पर्श रेखा किस खेल से सम्बंधियत हैं? आपका Option है A, क्याराकी B, कबड़ी C, फुट्च बॉल D, मुकेबाजी आपका सही जवाब होगा Option B, कबड़ी सवाल नमबर 9 आस्ट्रेलिया ओपन टेनिस डैश 2012 के पुरुष एकल विजयता कौन है? आपका Option है A, नुवाक जोकोविच B, राज्य वर्धन सिंग राठोर C, मैस्क मिरनवी D, इनमें से कोई नहीं आपका सही जवाब होगा Option A, नुवाक जोकोविच सवाल नमबर 10 3 सेकंडस किस खेल से संबंधियत हैं? आपका Option है A, मुकेबाजी B, बास्केट बॉल C, बिलियर्ड्स D, इनमें से कोई नहीं आपका सही जवाब होगा Option B, बास्केट बॉल सवाल नमबर 11 एरानिक अक का संबंध निमनल किक में से किस खेल से हैं? आपका Option है A, होकी B, पोलो C, क्रिकेट D, फुट बॉल आपका सही जवाब होगा Option C, क्रिकेट सवाल नमबर 12 सानिया मिर्जा निमनल किक में से किस खेल के लिए चर्चित है? आपका Option है A, इथरेटिक्स B, लॉन टेनिस C, बास्केट बॉल D, इनमें से कोई नहीं आपका सही जवाब होगा Option B, लॉन टेनिस सवाल नमबर 13 आपका सही जवाब होगा Option A, बाक्सिंग आपका सही जवाब होगा